हेलो दोस्तों, जैहिन, कैसे हैं आप सब? I hope सब अपने घर में बढ़िया कर रहे होंगे तो मैं आज दिन का दूसरा वीडियो लेकर आगया हूँ जिसमें अपडेट रहने वाला है आज पूरा टेक से रिलेटेड मतलब जॉब से रिलेटेड, इंटर्णशिप से रिलेटेड जोग हूई गवर्मेंट जॉब है, प्राइवेट जॉब है, वो सारा का सारा मैं अपडेट इस वीडियो में लेकर आ गया हूँ तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और आप अपने इस चैनल को New Tech World को आप सब्सक्राइब कर दीजे मैं इस चैनल पर डेली आपके लिए अपडेट लेकर आ रहा हूँ जॉब से रिलेटेड अपडेड और सारा टेक वीडियो का अपडेट जितना भी आपके लिए आपके लिए टेकनलोजी ओफ दे वीडियो उसके बाद में फिर जॉब के प्रिपरेशन से लेकर करके मैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आ रहा हूँ ठीक है तो अब प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे सब्सक्राइब करते के साथ में ही आपको डेली ये नोटिफिकेशन आ जाएगा ठीक है तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं पर इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूँ मैं आपके लिए ये एक निउस लेकर आया ह हो कभी भी आप ये देख रहे होगे कि नहीं अब मुझसे नहीं होने वाला है अब मैं इस से ज़्यादा नहीं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ तो आप बस अपने उन हेटर्स को याद करना जो आपको जिन्दगी में उससे नीचे करना चाहते हैं ठीक है मतलब जो चाहते है कि आप उसे भी नीचे हो जाएं आप हार जाएं आप बस उनको एक वार याद करना फिर आपके मन में वो जो होसला आएगा जो मोटिवेशन आएगा वो कोई भी काम करने के लिए बिल्कुल मतलब बहुत होगा कि आप अपने मंजिल तक पहुंच जाएं आप जो चाहते हैं जो किया जाता है जो उनके हेटर्स होते हैं जो उनलाइन ऐसा करते हैं तो उनको लिए इसने मतलब इन्होंने एक यह टर्म यूज किया थैंक्यू हेटर्स तो चलिए मैं अब जॉब की बात करता हूं तो जॉब के बात करने पर मैं सबसे पहले गौर्णमेंट जॉब की ब यह इसका job application start हो गया है, जो last date है application का payment के साथ में, वो है 22 अगस्त और online application submit हो रहा है, मतलब 23 अगस्त तक, ठीक है, यह बिहार सरकार के अंडर में government job रहने वाला है, आप इसका जो official site है, www.onlinebssc.com, आप उस पर यह check कर सकते हैं, ठीक है, तो अगर मैं बात करूँ, paper की बात करू जो मतलब क्या इसका process रहने वाला है, क्या काम आपको करने को मिलेगा, ठीक है, तो जो process होने वाला है, वो paper 1 में आएगा, आपका उर्दू grammar, उर्दू summarization, क्योंकि मैं आपको बता दूँं कि यह जो paper है, यह जो job post है, 1505 जो job post है, वो सारा का सारा post उर्दू के लिए ही आय रहा हुआ है, आप उपर का job post का नाम देख सकते हैं, आपका जो नाम लिखा हुआ है, यहाँ पर यह assistant उर्दू translator, ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कि यह उर्दू से related है, तो इसमें paper में भी उर्दू ही पूछा जाएगा, पहला paper जो है आपका उसमें उर्दू grammar, उर्दू और मैं application fee की बात करूँ, तो application fee में general, bc, ebc, मतलब ebc आप समझ सकते हैं, जो backward class हो गया है, और यह extra जो backward class हो गया है, ठीक है, तो उनके लिए 700 रुपे, sc, st के लिए 200 रुपे, और जो female candidate है, या male candidate है, जो state के बाहर के है, ठीक है, मतलब बिहार के नहीं है, जो out of बिहार के है, उनका है 700 रुपे, और जो भी disabled candidate है, ठीक है, मतलब जो ph में आते है, physically disabled में, ठीक है, तो वो अगर sc, st से है, तो उनके लिए 200 रुपे, ठीक है, और अगर women candidate है, जो unreserved हो, या चाहे reserved हो, बिहार के resident, तो उनके लिए भी 200 रुपे, यह हमारा, यहाँ पर application fee रखा गया है, इस B.S.S.C. में, ठीक है, तो आप यह, इस पर मतलब जो इसका official site है, online B.S.S.C. मतलब बिहार staffselectioncommission.com, आप इस पर check कर सकते हैं, इसका जो last data of application है, वो है 23 अगस्त, ठीक है, इसमें, मैं आपको बता दूँ कि इसमें जो payment कितना मिलेगा, जो salary कितना मिलेगा, यह अभी disclose न maximum is दिया गया है, तो अगर आप भी बिहार के निवासी हैं, और अगर आपको यह job चाहिए, या बिहार के बाहर के भी हैं, और अगर आप चाहते हैं, कि आपको उर्दू आता है, और आप यह job करना चाहते हैं, तो 1505 post का यह विल्कुल बढ़िया vacancy निकला है, तो आप इसम बात करें, तो दूसरा हमारे पास में bank job है, bank से related जो यह job है, वो है, IDBI bank का और इसका जो post है, executive post के लिए यह job निकला हुआ है, total 920 post है, इसमें ठीक है, और जो mode of recruitment है, वो है कि एक साल का आपका पर contract basis पर यह काम कराएंगे, जो 4 अगस्त से इसका starting हो गया है, और 18 अगस्त को वो होगा, online test, document verification and pre recruitment medical test, तो आपका पहले online test होने माला है, उसके बाद document verification होगा, और फिर उसके बाद recruitment से पहले एक medical test होगा, तो यह IDBI bank के लिए है, total 920 post पर आप देख सकते हैं, अगर मैं salary की बात करूँ, तो first year में आपका salary 29,000 रहने वाला है, ठीक है, और यही second year में 31,000 हो salary हो जागा, जो की government job में देखा जाए, मतलब private sector का job है, ठीक है, तो यह bank का job में अगर देखा जाए, तो बहुत बढ़िया salary है 34,000 का, जो अगर मैं minimum age की बात करूँ, तो minimum age 20 years है, और maximum age 25 years है, ठीक है, इसमें आप application का, जो भी applicant apply करने वाले हैं, आप उनका देख सकते हैं, कि 2nd July 1996 से पहले, मतलब यह आपका criteria यहाँ पे दिया हुआ है, आप बस ऐसे आप अपना criteria set कर लीजे कि 20 years minimum है, और 25 years maximum है, selection process की बात मैं आपको बता चुका हूँ कि पहले online test होने वाला है, उसके बाद में आपका document verification होगा, document verification के बाद में आपका pre recruitment medical test होने वाला है, ठीक है, तो यह सारा जो test है, जो online test है, पहले वो 5 सिप्तमबर से 5 सिप्तमबर को मैं बता दू, 5 सिप्तमबर को teacher's day बना आजाता है, 5 सिप्तमबर से यह start होने वाला है, ठीक है, अगर मैं application fee की बात करूँ कि कितना आपको application fee देना पड़ेगा इस job के लिए apply करने में, तो जो SCST है, कि जितने भी है, चाहे वो BC हो, चाहे वो general हो, चाहे वो EWS से हो, economically weaker section से हो, उनके लिए 1000 उपे निर्धारित किया गया है, ठीक है, जो process of apply करने के लिए जो process है, वो है, IDBI bank के official site पर जाना है, उसके career section में, current openings में आपको देखना है, उसके बाद में आप notification एक बार डाउनलोड करके देख लिए, उसके बाद notification पूरा पढ़ने के बाद में, आप online registration link पर क्लिक करिए, उसके बाद आप registration form भर दीजे, उसके बाद फिर pay कर दीजे, मतलब payment कर दीजे, pay the application form, उसके बाद आपका form submit हो जाएगा, ठीक है, तो ये आप apply कर सकते हैं, अगर मैं तीसरे job की बात क स्टार्ट किया है, कल से ही vacancy लेना स्टार्ट किया है, ठीक है, तो अगर मैं दूसरे job की बात करूँ, तो दूसरे में हमारे पास में, ये Indian Times Group का, ये हमारे पास private job है, इसमें software engineer का job चाहिए, मतलब अगर आपको software engineer का job करना है, private firm में, private company में, तो India Today, जो की India Today company है, जो group है, उ application mode, ठीक है, और physical, अगर मैं salary की बात करूँ, तो salary अभी disclose नहीं किया गया है, बट, यहां पर बोला गया है, कि best in industry, मतलब आप समझ सकते हैं, कि जो भी industry में, उस industry में, India Today group वाले industry में, मतलब जो भी, जिस sector में वो काम करती है, उस industry में, बढ़ियां salary आपको मिलने वाला है, अगर मैं education qualification की बात करूँ, तो education qualification में आपके पास में पहले तो मैं बता दूँ, कि आपके पास बढ़ियां academic record होना चाहिए, 65% in 10th, 12th and BTEC, ठीक है, क्योंकि यह software engineer का job है, तो BTEC करना बहुत जरूरी है, और BTEC में भी CSITEEE, मतलब electrical electronics engineering, और उसी तरह से equivalent कोई भी बढ़ियां engineering यह किसी भी recognized university से आप किये हो, तभी यह valid होगा, ठीक है, इसके साथ ही में good technical and aptitude skill भी चाहिए, आपके पास में, good technical and aptitude test यह skill भी चाहिए, आपके पास में, ठीक है, तो आप यह देख सकते है, application fee जो है, वो अभी कुछ भी नहीं है, मतलब zero application fee है आपके लिए, तो आप, तो अगर मैं अगले job की बात करूँ, तो अगला job है हमारे पास में, Maruti Suzuki का, यह जो Maruti Suzuki की company है, यह बहुत recognized company है, ठीक है, यह भी private job है, और अगर आप इस यहाँ पर apply करना चाहते हैं, तो total 200 post का vacancy निकला हुआ है, आप इसके लिए भी apply कर सकते हैं, starting date 6-8-2020 है, जैसा कि आप आप देख सकते हैं, आज हाट तारीख है, तो दो दिन पहले ही यह start हुआ है, और जो last day to apply है, वो है 15-8-2020, तो आप इसते पहले आप apply कर सकते हैं, जो इसका selection process है, वो है, online exams होगा, आपका personal interview होगा, उसके बाद में color blindness का भी interview होने वाला है, मतलब color blindness का भी, जो color blind candidate है, उनको allowed नहीं किया जागा, तो आप देख सकते हैं, कि color blindness का यहां पर बहुत बड़ा एक matter आ रहा है, कि color blind candidate को यहां पे apply नहीं किया जा सकता है, अगर मैं minimum age की बात करूँ, तो minimum age 18 साल है, और maximum age 23 साल है, ठीक है, और अगर कौन कौन apply कर सकते हैं, तो सारे लोग apply क नहीं है, ठीक है, job location पूरे इंडिया में आपको दिया जाएगा, कहीं पर भी, जहां पर भी company है, वहां पर आपको job दिया जाएगा इसका, ठीक है, तो ये एक बहुत बढ़िया जॉब है, उसके बाद में अगर मैं एक last job की बात करूँ, तो वो है income tax department Mumbai का, इसमें जो है से driver रहता है, तो उसको MTS का जाएगा, ठीक है, तो total vacancy 155 है, ये start हो चुका है, और 25 अगस्त को इसका last date है, ये online, इसका सारा application form लिया जा रहा है, central government का job है, और Mumbai में ही आपको कहीं पर भी ये दिया जाएगा job, ठीक है, इसका official site अब देख सकते है, income tax mumbai.gov.in और www.incometaxmumbai.in, ठ पहले salary की बात करूँ, तो income tax inspector की salary है, वो 8 vacancy है, और salary आएगी, वो होगा 44,900 रूपे से 1,42,400 रूपे तक, as per 7th pay commission, tax assistant की बात करूँ, जिसका 83 vacancy है, तो उस पे 25,500 रूपे से 18,100 रूपे तक का salary आएगा, और अगर मैं MTS multitasking staff की बात करूँ, तो उसमें 18,000 रूपे से 56,900 का salary आएगा, ठीक है, अगर मैं age limit की बात करूँ, तो age limit 18-30 साल है, income tax inspector के लिए, और assistant, tax assistant और MTS के लिए, 18-27 साल का age group निर्धारित किया गया है, sports qualification मैं देख लूँ, जगर आप sports quota से हैं, तो उससे भी आप जा सकते हैं, ठीक है, apply करने के लिए, आप sports quota पर apply कर सकते हैं, ठी नोटिफिकेशन डाउलोड करके देख सकते हैं, कि नोटिफिकेशन में कितना बढ़िया बढ़िया information रहता है, और अगर मैं यहाँ पर कुछ छोड़ दूँ, तो आप प्लीज नोटिफिकेशन एक बढ़ बढ़िया से पढ़ ले, और नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद, आप सारा अपलाई कर सकते हैं, मैं सभी का लिंक आपके लिए ग्रूप में डाल रहा हूं, जो इसका ओफिशल लिंक है, वो मैं ग्रूप में डाल रहा हूं, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही चैनल को सब्सक्राइब करिए, सेर करिए, मैं डेली आपके लिए वीडियो कुई भी कंपनी का जो कैसे एक्जम होता है कैसे प्रोसेस किया जाता है कैसे पूरा पूरा का पुरा पूरा प्रिप्रेशन वीडियो जो सारण टेक्नलोजी ऑफ दे रहता है वह भी लेकर आता हूं तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिये और ढही शारा प्यार बरसा है थैंक यू थैंक यू अल